असलाम अलेकूम फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ सब ठीक होंगे काफी अरसा से वीडियो नहीं बनाई थी मैं काम में बीजी हो गया था और बहुत ज्यादा बीजी हो गया था इस वजह से मैं वीडियो नहीं बना सका उसके लिए अपॉलोजाइज विंटर स् अरबी तो ओ विंटर जो हाःश विंटर होती है वो स्टार्ड भी नहीं होई है अन्यवेज देख꾸 एंस देंच दे हैं क्या होता है अब आज मैरा ड्राइविंग का टेस्ट है फाइनल रोदे स्ट जो के मैं अपने सी इने मिंढही मांटपर्ल में नहीं हारबग्रेस में देने जा रहा हूं और वो अबाउट 90 to 95 km अवे है मेरे सिर्टी से तो मेरा एक फरंड है मैंने उसको अग्री किया अबने साथ तो उसके साथ मैं जाऊंगा और जो रास्ते में अच्छे-च्छे मनजर राएंगी वो भी कैप्चे को के आपको मैं वीडियो में दिखाऊंगा तो चलिए चलते ना झाला है झाल झाल All right guys, मैंने अपना टेस्ट दे दिया है और मैं पास हो गया हूँ, पर्स ट्राइ में ही, कोई ज्यादा प्राब्लम नहीं होई और मैं अब वापस अपने घर की तरफ जा रहा हूं और घर पहुंचके मैं आपको सारा डिटेल्स में बताऊंगा कि क्या प्रोसेस है जिसके पास लाइसेंस होता है उसको क्या करना चाहिए और कौन से स्टेप्स हैं तो चलिए घर जा क देंस करना पिटेल्स से अपको बात बताते हैं कि याई मैं अजने आडने अःवन पर और अब मैं अपना सारी स्टोर्य पता को कि रायोरा हूं कि कैसे अपल इंच की, है एक कौण कौण से स्रेपस है और मेरे पास पाकिस्तान कर भी थाए है तो उसकेat बॉसकी बेस पर मैंने कंड़ा राइंटा करतिया था तो इसको सबसे पहले रिजिस्ट्रेशन करवानी पड़ती है वो रिटन एक्जाम के लिए अगर रिटन एक्जाम आपने दे दिया है तो आपको एक टेंप्रियरी पर्मिट अप्लाई कर देते हैं तो उसमें यह होता है कि आप ड्राइव कर सकते हैं लेकिन आपके साथ एक प्रेशन कर देद्वें आदमी आपके साथ पैसेंजर सेट पर बैठा होना चाहिए वो उस वक्त होता है जब आपके पास ड्राइवीं पर्मिट होता है वो लेर्नर पर्मिट बोलते हैं उसको तो मैंने आता ही अकमे दुबई वारे लाईसेंस की वेश्पे लेर्नर के लिए अप्लाई कर दिया था लर्नर के लिए एक चोटा सा एक्जाम होता है रिटन टेस्ट कहते हैं उसको उसमें सब ये रोट साइंस वोगारा और सब कुछ उसको पूछा होता है तो मैंने वो दे दिया था वोगी मैंने अलभ दुलिला फस्ट राई में पास कर लिया था उसके ब अज़ बाउंपर्ल्स देट नहीं मिल रही थी रोग टेस्स के लिए लेकिन मेरे लिए बहुँ ज़ूरी था कि मैंने एफ़स्ट त्री मॉंस के अंदर ही लैसन्स लेना है और सेफिंड विंटर भी आ थी तो मैं यह थोच रहा था कि विंटर से पटला ही मैं लैसंस वहां भी देखा तो वहां आज की डेट अवेलिबल थी तो मैंने सोचा कि मैं आज की गुकर लेता हूं तो वहां जाकर मैं टेस्ट दियाओंगा तो मैंने वो टेस्ट बुकर लिया और आज की टेस्ट पास करने के बाद अलहम दिल्ला आपके सामने करा हूं क्शल में पार्किंग को को जातार आज को मैं जाता है और दूसरा परलेल पर्किंग्ग में सबसे जादर डिफिकल्ट होती है मुझसे पहली गलती हो थी, गैरेज पार्किंग में वह यह कि मैं रोड के बिल्कुल करीब ले आया था, जो कि बिल्कुल नहीं होने चाहिए गाड़ी तो पिर जब मैं रिवर्स करके लगाने लगा तो गाड़ी बिल्कुल सीधी नहीं हो थी, तो मेरे एक्जामिनर ने तो मुझे अंदाज़ा था, उसके बाद करने के बाद मेरे एक्जामिनर ने मुझे का आगे आप पास हो गए है, तो आगे आपका रोड टेस्ट स्टार्ट होता है, वो सिरफ पार्किंग टेस्ट पास करने की मुझे अंदाज़ा था, तो वो बास करने के बाद थोड़ा स तो मेरे लेखने के इलावा हमें अपना शोल्डर भी लाजमी चैक करना होता है ताके हमारे ब्लाइंड स्पोर्ट पे अगर कोई पैडिस्टेरियन है या बाइक वाला है या गाड़ी भी है जो के हमें नहीं नजर आती तो उसको देखना लाजमी होता है तो मैंने एक टर्ण पे शायद नहीं देखा था तो उसके बाद वो मुझे हाईवे पे ले गया हाईवे ज्यादा खतरनाग होती है वो ज्यादा स्वीड में गाड़ी चल रही होती है तो हाईवे पे मैं बिल्कुल परफेक्ट गाड़ी चला कर आगया था तो वहां से क्लिय मैं इस तरह की बात करना शुरू की मेरे साथ तो मैं थोड़ा सा अंदाजा हो गया था कि मैं पास हो गया हूँ तो मैं जैसे ही वहां पहुंचाता हूँ मुझे अंदर ले गए और उन्हां नहीं डागे यह आपकी गल्तिया थी और आपको कंगर्जुलेशन्स यह भी पास चाहिए हो तो कॉमेंट्स में जाकर आप लिख दीजिए मैं पूरे गोशिश करूँगा जवाब देने की इंशाला हर कमेंट का जवाब दूँगा और मेरी वीडियो उच्छी लगी हो तो लाइक कीजेगा और सब्सक्राइब करना मत बूलेगा तो फिर मिलते हैं इंशाल अगले वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिज